दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको Google Adsense को किस तरह से क्लोज किया जाता है या फिर डिलीट किया जाता है वो भी परमानेंटली। वैसे तो मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई है कि किस तरह से आप अपने Google Adsense को बना सकते हैं। अगर आप अपना Google Adsense बनाना चाहते हैं तो ये वीडियो आप देख सकते हो, इस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। जब आप अपने AdSense को क्लोज करते हैं तो यहाँ पे दो बात याद रखनी होती है। पहला, अगर आपका AdSense बिल्कुल सही सलामत है तो आप उसको भी क्लोज कर सकते हो। अगर आपका AdSense में कोई प्रॉब्लम है या इनएक्टिव हो चुका है तो आप उसको भी क्लोज कर सकते हो। अगर दोस्तों आपके AdSense में इस तरह की एरर है और आप उसको डिलीट करना चाहते हो तो वही तरीका इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। बट उससे पहले एक ही बात बोलना चाहूंगा, अगर वीडियो को आपने लाइक नहीं किया लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर दीजिए, क्योंकि आपको पता है कि हम इस चैनल पे यूट्यूब टिप्स के रिगार्डिंग अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करते हैं। अगर हम Google Adsense में जाते हैं तो यहाँ पे लिखा है getting your AdSense account ready for YouTube और लिखा है your account was not approve, ठीक है। और आपको पता चाहूंगा लिखा है you need to fix some issues before you can AdSense, ठीक है। इसने यही बताया कि आपके पास पहले से कोई AdSense है। अगर मैं इसकी ईमेल में जाता हूँ तो यहाँ पे लिखा रहता है दीपक बोर्द बोर्दा व्लॉग्स, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि डुप्लीकेट अकाउंट आपके पास है, इस वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, डिलीट करने वाले हैं। अब यहाँ पे कोई ऑप्शंस नहीं है डिलीट का, यहाँ से हम कोई भी डिलीट नहीं कर सकते। उसके लिए आपको ईमेल में जाना पड़ता है और ईमेल की सेटिंग पे आपको क्लिक करना पड़ता है। मैनेज योर गूगल अकाउंट्स पे क्लिक करना पड़ता है। उसके बाद पेमेंट एंड सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना पड़ता है। मैनेज पेमेंट मेथड पे क्लिक करना पड़ता है। उसके पास इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको सेटिंग पे जाना होता है। सेटिंग पे जाने के बाद में इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे आपको क्लोज your payment profile पे क्लिक करना होता है। यूजर नेम पासवर्ड मांगेगा, यूजर नेम पासवर्ड डालने के बाद में नेक्स्ट पे क्लिक करिए। इस तरह से इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। लिखा है क्लोज योर पेमेंट प्रोफाइल, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ये एक्चुअली में इस time please resolve the following issue, ठीक है। कह रहा है कि अपनी पेमेंट प्रोफाइल आपको क्लोज करनी है पहले, तो आपको ओके पे क्लिक कर देना है। अगर फिर भी इस तरह की प्रॉब्लम आपको आ रही है तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, 24 घंटे का वेट करना है, दोबारा से यही प्रोसेस आपको करना है, आपका AdSense close हो जाएगा। अगर नहीं होगा तो आप मुझे comment में जरूर बताना या फिर आप मुझे इंस्टाग्राम पे बात करना, मैं दूसरा तरीका आपको बता दूंगा या फिर कोई और वीडियो लेके आ जाऊंगा। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा बाय बाय, जय हिंद।